हेलो दोस्तों, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ KFC style veg soya nuggets। ऊपर से कुरकुरे लेकिन अंदर से एकदम मुलायम। जब भी आपको कुछ नाश्ते में चटपटा या टेस्टी खाने का मन करे, इसे बनाकर ज़रूर ट्राई करें। इसे चाय के साथ खाएं या स्टार्टर के रूप में, दोनों तरह से आप इसे सर्व कर सकते हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए मैंने मिक्सिंग बाउल में एक कटोरी के करीब soybean लिया है। इसमें हमें गर्म पानी डालना है। पंद्रह मिनट के लिए इसे सोक करने को रख देंगे। पंद्रह मिनट हो चुके हैं, ये अच्छे से सोक हो गया है। soybean को हमें स्टेनर में छान लेना है। इसे साफ पानी से वॉश कर लेंगे। soybean को हमें अच्छे से निचोड़ लेना है, इसमें थोड़ा भी पानी ना रहे। मैंने इसे निचोड़ लिया है। इसे हमें जार में ग्राइंड करना है। ग्राइंड हो जाने के बाद मैंने इसमें दो कटी हुई हरी मिर्च डाली है, जिंजर गार्लिक पेस्ट डाला है, वन टेबल स्पून जीरा पाउडर डाला है, सॉल्ट डाला है। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग सॉल्ट डाल सकते हैं। Half table spoon red chilli डाली है, चॉप किया हुआ कोरिएंडर डाला है, दो बॉयल किया हुआ आलू मैश करके डालेंगे, टू टेबल स्पून कॉर्नफ्लोर डाला है। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है, इसे बनाकर ज़रूर ट्राई करें। मैंने इसमें वन टेबल स्पून के करीब गरम मसाला डाला है, इसे भी हम मिक्स कर लेंगे। इसके हम छोटे-छोटे रोल्स चौकोर शेप में बना लेंगे। बिल्कुल इस तरीके का शेप देकर हम सारे Veg Nuggets तैयार कर लेंगे। हमारे Veg Nuggets रेडी हैं। मिक्सिंग बाउल लेना है, उसमें हमें चार टेबल स्पून के करीब मैदा डालना है। इसमें मैंने कुटी हुई काली मिर्च डाली है। टेस्ट के अकॉर्डिंग सॉल्ट डालना है। पानी डालकर इसका घोल तैयार कर लेंगे। घोल को हमें ना बहुत ज़्यादा पतला रखना है, ना बहुत ज़्यादा गाढ़ा रखना है। अच्छे से फेंट लेंगे, इसमें लम्स ना रहें। इसे साइड रखकर आगे की तैयारी कर लेते हैं। हमें कॉर्नफ्लेक्स लेना है, कटोरी से दबाते हुए इसे क्रश कर लेना है। ये अच्छे से क्रश हो गया है। हमने जो मैदे के घोल तैयार किए थे उसमें हमें nuggets के पीसेस को डिप करना है। इसके ऊपर से हमें कॉर्नफ्लेक्स कोट करना है।
दोनों तरफ से इसे अच्छे से कोट कर लेंगे। ऐसे ही हमें नगेट्स के सभी पीसेस को रेडी कर लेना है। कढ़ाई में ऑयल गरम करके हमें सभी पीसेस को फ्राई कर लेना है। हमारे नगेट्स हल्के फ्राई हो गए हैं। इसे हम थोड़ा और फ्राई कर लेंगे। ये अच्छे से फ्राई हो चुके हैं। इसे हम प्लेट में निकाल लेंगे। इसी तरीके से हमें और भी सभी पीसेस को फ्राई कर लेना है। मैंने सारे नगेट्स के पीसेस को फ्राई करके निकाल लिया है। इसे मैं आपको तोड़कर दिखाती हूँ। ये बहुत ही टेस्टी लगते हैं। एक बार इसे घर पर बनाकर ज़रूर ट्राई करें। इसका टेस्ट बिल्कुल चिकन नगेट्स की तरह लगता है। मेरी रेसिपी आपको कैसी लगी? मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें।